आज ovule और मेगास्पोरेंजियम के बारे पर चर्चा करेंगे। एंजियोस्पर्म में ovule पाया जाता है, जिम्नोस्पर्म में भी ये मिलता है। यहाँ पर हम एंजियोस्पर्मिक ovule के बारे पर चर्चा कर रहे हैं। तो ovule या मेगास्पोरेंजियम, इसे पढ़ने से पहले हम स्त्री केसर अर्थात पिस्टिल के बारे पर देखेंगे। ये पिस्टिल होता है, ये ओवरी है, ये स्टाइल है और ये इसका स्टिग्मा कहलाता है। अब ये ovule जो भी पढ़ने जा रहे हैं वो कहाँ पर होता है? ये ओवरी में सेट रहा करता है। यहाँ पर ओवरी में ये राउंडेड स्ट्रक्चर होते हैं। अब यहाँ पर ये जानना है कि ये ovule किस चीज से लगे रहा करते हैं, तो ये स्थान प्लेसेंटा कहलाया करता है। ये स्थान प्लेसेंटा कहलाता है, ये जानना बहुत अनिवार्य है। प्लेसेंटा पर सारे ovule लगे रहा करते हैं और ये जिस रचना से लगे रहा करते हैं, जो धागा होता है जिससे लगे रहा करते हैं, इसे हम फुनिकल कहते हैं। ये स्ट्रक्चर इसका फुनिकल कहलाता भी हम बड़े चित्र पर देखेंगे, इसको हम फुनिकल कहते हैं। बहुत ध्यान दे करके इसको देखिए। Ovule ओवरी पर जहां पर सटे रहते हैं, जहां पर लगे रहते हैं, उस रचना को क्या कहते हैं? प्लेसेंटा कहते हैं। और प्लेसेंटा और ovule के बीच पर ये जो धागे जैसी रचना होती है जो ovule को प्लेसेंटा से जोड़ती है, ये रचना, इसे हम फुनिकल कहते हैं। तो आइए इसको डिटेल में देखते हैं। एक ovule को निकाल करके हम यहाँ पर ये दिखा रहे हैं। ये एक ovule का स्ट्रक्चर है, इसको हम पढ़ते जा रहे हैं और यहाँ पर आपको दिखाते जाएंगे। बीजांड अंडाशय में बीजांडासन से एक पतले वृंत द्वारा जुड़ा रहता है। मतलब ovule जो होता है वो ओवरी में प्लेसेंटा से एक पतले धागे के द्वारा जुड़ा रहता है, जिसे बीजांड वृंत या फुनिकल कहते हैं। आप इस स्ट्रक्चर को फुनिकल कहेंगे, फुनिकल। ये स्ट्रक्चर फुनिकल है और ये यहां पर आप देख सकते हैं, ये प्लेसेंटा से ovule इस पतले रचना के द्वारा जुड़ा हुआ है, इसे फुनिकल कहते हैं। वही यह रचना है जो यहाँ पर ये दिखाई जा रही है। ठीक, इसके बाद बीजांड का वह स्थान, मतलब ovule का वह स्थान जहां यह बीजांड वृंत से जुड़ा होता है, जहां यह बीजांड वृंत से जुड़ा होता है उसे हाइलम कहते हैं। मतलब ये पार्ट इसका हाइलम कहलाता है। ये पूरा बीजांड है, ये जो गोल गोल ऊपर बना हुआ है ये बीजांड कहलाता है, ये पूरा बीजांड कहलाता है।
ये अब ये बीजांड फुनिकल से जहां से अटैच रहता है ये स्थान, ये इसका हाइलम कहलाया करता है, हाइलम। इसके बाद बीजांड के अंदर का अधिकांश भाग मृदूतकीय कोशिकाओं का बना होता है। ये पूरा गोल वाला बीजांड है, तो इसके अंदर का अधिकांश भाग पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना होता है, जिसे न्यूसेलस कहते हैं। मतलब पूरा पोर्शन ये यहाँ पर जो भी रचना है ये पूरा ये ये किस सेल्स का बना है, पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना है, और इसे क्या कहते हैं, बीजांड काय, बीजांड की बॉडी, बीजांड का शरीर, इसे हम साइंस की भाषा पर न्यूसेलस कहते हैं। ये पूरा न्यूसेलस का पोर्शन है, आप चाहें तो लिख दीजिए कहीं पर, ये ये न्यूसेलस का पोर्शन है पूरा न्यूसेलस। इसके बाद अब आगे बीजांड काय मतलब न्यूसेलस एक या दो कवचों से ढका रहता है, जिन्हें इंटेगुमेंट्स या अध्यावरण कहते हैं। ये ये जो आवरण बना हुआ है ये एक आवरण हो सकता है या दो आवरण हो सकते हैं। यहाँ पर हमने दो आवरण बनाया है, एक आवरण ये और एक आवरण ये। तो ये एक आवरण भी हो सकते हैं, दो आवरण भी हो सकते हैं, और किसी में आवरण होता भी नहीं है। तो इस आवरण को हम क्या कहते हैं, इंटेगुमेंट्स के नाम से जानते हैं, इंटेगुमेंट्स के नाम से जानते हैं। अध्यावरण, पूरा आवरण जो अधिकार किए हुए हैं न्यूसेलस पर। नेक्स्ट है यहाँ पर पॉइंट कि अध्यावरण के आधार पर बीजांड तीन प्रकार के होते हैं। अभी हमने चर्चा किया कि ategmic ovule, unitegmic ovule, bitegmic ovule. Ategmic ovule में इंटेगुमेंट एब्सेंट रहेगा, ए जहां पर लग जाता है उसका मतलब एब्सेंट होता है, टेगमिक माने इंटेगुमेंट होता है। यूनिटेगमिक का मतलब वन इंटेगुमेंट, बाइटेगमिक का मतलब टू इंटेगुमेंट ओव्यूल पर मिलेगा। इंटेगुमेंट माने आवरण ऊपर का। अब यहां पर अगला पॉइंट है, बीजांड के अग्रभाग पर एक छिद्र होता है जिसे बीजांड द्वार या माइक्रोपाइल कहते हैं। ये छिद्र, ये छिद्र माइक्रोपाइल कहलाता है। ये इसका अग्रभाग है, ये, ये माइक्रोपाइल है। तो इसमें लिखा हुआ है कि बीजांड के अग्रभाग पर एक छिद्र होता है जिसे बीजांड द्वार या माइक्रोपाइल कहते हैं। A pore is present in the anterior part of the ovule is called the micropyle. तो ये हो गया। अब बीजांड काय का आधार निभाग या चलाजा कहलाता है, मतलब इसका जो बेस होता है तो इसका अग्रभाग हो गया, इसका पश्च भाग ये वाला होता है, तो ये इसका पोर्शन चलाजा कहलाता है या निभाग कहलाया करता है ये। इसके बाद बीजांड काय के मध्य में एक थैली जैसी रचना पाई जाती है जिसे भ्रूण कोश या एम्ब्रियो सैक कहते हैं। Embryo sac present in the centre of the ovule, ये जो बना हुआ है इसे हम एम्ब्रियो सैक के नाम से जानते हैं। भ्रूण कोश या एम्ब्रियो सैक, यहीं पर एम्ब्रियो सुरक्षित रहता है, भ्रूण के रहने का स्थान है ये।
इसके बाद भ्रूण कोश में तीन कोशिकाएं निभाग की ओर होती हैं, जिन्हें एंटीपोडल या प्रतिमुख कोशिकाएं कहते हैं। मतलब एम्ब्रियो सैक पर यहाँ पर तीन कोशिकाएं पाई जाती हैं निभाग की ओर, चलाजा की ओर। इन्हें हम एंटीपोडल सेल कहते हैं, एंटीपोडल सेल या प्रतिव्यासांत कोशिकाएं कहते हैं इनको हिंदी पर, या प्रतिमुख कोशिकाएं कहते हैं। इसके बाद फिर है भ्रूण कोश में तीन कोशिकाएं बीजांड द्वार की ओर होती हैं, जिन्हें हम अंड उपकरण या एग अपैरेटस कहते हैं, जिसमें बीच में अंड कोशिका तथा अगल बगल सहायक कोशिकाएं या सिनर्जिड्स पाई जाती हैं। ये माइक्रोपाइल की तरफ तीन कोशिकाओं का ग्रुप पाया जाता है, ये इसे हम एग अपैरेटस कहते हैं। पूरे को हम एग अपैरेटस कहते हैं, बीच वाली कोशिका को एग कहते हैं, आजू बाजू की जो कोशिकाएं होती हैं इन्हें हम सिनर्जिड्स कहते हैं, सिनर्जिड्स कहते हैं। इनको दोनों को मिला करके क्या कहेंगे? एग अपैरेटस कहते हैं, एग अपैरेटस कहते हैं। भ्रूण कोश के मध्य में दो ध्रुवीय केंद्रक मिलते हैं, जिन्हें पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं। ये यहाँ पर मध्य में दो पोलर न्यूक्लियाई मिलते हैं, ये इनको पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं या इन्हीं को सेकेंडरी न्यूक्लियस कहते हैं। ये तो ये ovule की पूरी रचना हो जाती है। यहाँ पर हम बताना चाहते हैं एटेगमिक ovule, ये अक्सर कंपटीशन में पूछा जाता है कि एटेगमिक ovule का एग्जाम्पल बताइए। तो एटेगमिक ovule का एग्जाम्पल है, यहाँ पर हम लिखे देते हैं एटेगमिक, एटेगमिक ovule का एग्जाम्पल क्या है? चंदन है, चंदन और लोरेंथस, लोरेंथस। इन पर इंटेगुमेंट नहीं पाया जाता है ovule पर। ये तो ये दो एग्जाम्पल हैं। और एक यहाँ पर ये पूछा जाता है unitegmic ovule, unitegmic ovule gymnosperm में पाया जाता है, यूनिटेगमिक ovule जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है। बाइटो, बाइटेगमिक ovule काफी पौधों पर मिलता है ये। तो ये जो यहाँ पर खास है सबसे ज्यादा एटेगमिक ovule और यूनिटेगमिक ovule को, और हम अगर एंजियोस्पर्म में बात करें तो एंजियोस्पर्म में ये, यहाँ पर एंजियोस्पर्म की ही बात कर रहे हैं तो उसका एग्जाम्पल बता दें हम। यूनिटेगमिक ovule, यूनिटेगमिक ovule ये पाया जाता है सूरजमुखी में, सनफ्लावर में, सूरजमुखी में, सूरजमुखी में और गेंदा के फूल पर। इंग्लिश में हम नाम ले लें सनफ्लावर और मैरीगोल्ड, सेंटेलम और लोरेंथस, ये इंग्लिश नाम है। फिर सुन लीजिए, चंदन का सेंटेलम लोरेंथस है ये, और ये सूरजमुखी का सनफ्लावर होता है, गेंदा का मैरीगोल्ड। तो इसके लिए trick हमने बनाया है, trick से आप इसको याद कर सकते हैं।
अच्छा बताइए, देखिए सन, सूरज माने क्या, सन है, तो सन कितना होगा, एक होगा सन, पूरे उस पर एक ही सन तो है। और कैसा होता है सन, गेंद जैसा होता है। सन कैसा होता है, गेंद जैसा होता है, गोला गोला। तो सूरज कैसा है, गोला गोला है, गेंद जैसे है। और कितने हैं ये, मतलब सूरज कैस कितने संख्या में होते हैं, तो एक होता है। तो एक टेगमिक मतलब यूनिटेगमिक ovule किस पर मिलेंगे, सूरजमुखी में मिलेंगे और गेंदा पर मिलेंगे। तो बहुत आसान है, इसको आप याद कर सकते हैं। एटेगमिक, जिसमें टेगमिक ना हो, मतलब इंटेगुमेंट ना हो, तो इसको कैसे याद करेंगे, ये इसको हम याद कर दे लेंगे चंदूलाल। चंदू लाल, ए माने क्या होता है, एब्सेंट होता है। चंदूलाल एब्सेंट होंगे कब, जब सूर्य रहेगा, जब सन रहेगा तो चंदूलाल एब्सेंट रहेंगे। एब्सेंट रहेंगे मतलब चंदन और लोरेंथस पर एब्सेंट होता है क्या, इंटेगुमेंट्स, ये नहीं पाया जाता है। तो ये याद करने की इसकी trick हो गई। ये ovule के बारे पर लेक्चर, लेक्चर था। आप चाहें तो इस फिगर की स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पूरे की, और आप चाहें तो ये पूरा ले सकते हैं। ovule की रचना के बारे पर आप लिख सकते हैं, इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं, चाहे तो इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। जी, thank you for watching.